हरर महादेव सभी को जैश्री गाम बलरामपूर अभी पार कर रहा हूँ रात में यहीं पेरात्री विश्राम हुआ था उसके बाद सुभा निकला यहां से और एक पाई देंगलों के रास्ता है तो उसमें थोड़ा कम पड़ेगा दूरी जम्शितपूर का शाम सात बजे तक जम्शितपूर पहुंच जाओंगा हरर महादेव अभी बलरामपूर से निकल कर बोरम वाले रास्ते में आये हैं तो यहां पर हमारे बजरेंगी भाई सब बजरेंगी दलके हैं सभी कारिकरता यह सभी साथ में थोड़े दूर चल रहे हैं हमारे साथ और सभी सनातन धर्म क अनुयाई है हर हर महादेव बलरामपूर से लगभाग 15-16 किलो मिटर आ गया चुका हूं और यह सिंगल रास्ता है पहाड़ी होते हुए रास्ता है हर हर महादेव जैशिव शम्भू शिव शम्भू रहे हैं और यहां से लगभग 35 किलो मेटर और जम्शत्पूर लगभग 16 किलो मेटर जेंगल पार कर चिका हूँ और जेंगल की दूरी पंदरा से 20 किलो मेटर और बची है रास्ते में कुछ नुकान-वुकान भी नहीं है असले बड़ी खुबी आई भूट होने का बाद भी यहां पर इसले चलने में भी थोड़ी आसानी होने है जैशिव शम्भू 25 किलो मेटर का लगभग है फोरेश्ट एडिया पार कर गए है और दस बारा किलो मेटर और होगा शायर जार किलो में भी आसा कवाव जैशछऑ Ki-लो जास जाफ मेटर कर भी लुबूद टाह पंप luc ये एक, दू, तीन, तीनो पहाड़ी पार करने के बाद साहे चाहता हो जरी गए काफ़ी आप दूश्च अभी काफ़ी जटिल रास्ता है इस पाने में से हो करने करना है पहाँ भानिंगो पाने के पहाँ जोड़े दूर तक की चड़ है फिर इस पहाड पर इस पहाड के ऊपर जाना है उसके बाद उस पार रोट देगे पर ही कर्ष्टदाई रास्ता जाए कुछ दूर रास्ता सिप्रकार मिलेगी इस ते रास्ते में जूता चपल पहां करता है इसलिए खाने के जी जाना पड़ेगा दूपी काफी देज ओफ पैर्द होने का जगह कहीं मिलेगा तो फले पैर्द होया जाएगा 29 किलोमीटर लगभग वने छेत्र पार कर चुके हैं और शायद बारिश भी आने वाली है और यहां रुकने का भी कोई जगह नहीं है कर दो खुके हैं और शायद जगए आने के जारी है और शायद है प्याद है जे जगए खुके हैं पार शायद बार शायद है कफी खमा जंदल काफी मन मौख द्रिश्य यहां का सादे सुपहाल की जिए कि जिए झाल की जिए झाल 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 अभी डिमना लेक पहुंच चुका हूँ यह डिमना लेक की पहाड़ी झाल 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 झाल